आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप पता लगा सकते हैं कि WhatsApp पे आपको किसी ने ब्लॉक किया है या फिर नहीं। तो ये पता लगाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, लेकिन आपको इसके लिए पूरी वीडियो को देखना है और लास्ट वाला जो ऑप्शन मैं बताने वाला हूं उससे आप इंस्टेंटली पता लगा सकते हैं कि आपको किसी ने ब्लॉक किया है या फिर नहीं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, ये वीडियो देखने के बाद आप आसानी से पता लगा सकते हैं कि किसी ने आपको WhatsApp पे ब्लॉक किया है या फिर नहीं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो यहाँ पे मेरे पास दो WhatsApp हैं, जैसे कि एक WhatsApp यहाँ पे है और एक WhatsApp यहाँ पे है। तो मैंने दोनों सिम से अपने WhatsApp बना लिया है। तो सबसे पहले हम लोग अपना पहला वाला WhatsApp खोल के यहाँ पे हम लोग ओपन करके हाई मैसेज करते हैं, ठीक है। यहाँ पे अभी डीपी और बाकी सारी चीज़ें दिख रही हैं। तो यहाँ पे देखिए कि मैसेज आ चुका है, ठीक है, और डीपी भी यहाँ पे दिख रही है, कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। तो दूसरे वाले WhatsApp से मैं अपना जो मेन नंबर है आ, उसको यहाँ पे ब्लॉक करने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे ब्लॉक कर दिया, तो आ, यहाँ पे ब्लॉक कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे ब्लॉक मैंने जैसे ही किया, अब आप देख सकते हैं कि ये वाला WhatsApp मैं यहाँ पे आ, इस तरीके से ओपन कर लेता हूँ और जो दूसरा वाला WhatsApp है उसको ऐसे ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए डीपी जो है वो दिखना बंद हो चुकी है यहाँ पे, ठीक है। आ, सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे हम लोग लास्ट सीन नहीं देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये वाला WhatsApp यहाँ पे आ, मल्टी विंडो में चल रहा है, लेकिन यहाँ पे हम लोग ऑनलाइन नहीं दिखाएगा। मतलब कि अगर आपको कोई ब्लॉक करता है तो जो लास्ट सीन है वो आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, भले ही वो पर्सन ऑनलाइन हो। खैर हमारे पास ऑप्शन होते हैं ताकि हम लोग लास्ट सीन किसी का मतलब अपना हाइड कर सकें, लेकिन यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे जो लास्ट सीन है वो नहीं दिखेगा। दूसरा जो डिफरेंस है उससे आप पता लगा सकते हैं कि किसी ने आपको ब्लॉक किया या फिर नहीं, वो है प्रोफाइल पिक्चर। तो प्रोफाइल पिक्चर आप देखिए कि प्रोफाइल पिक्चर जो है वो यहाँ पे नहीं दिख रही है, और जबकि यहाँ पे मैं आपको जाके दिखाता हूँ कि जो प्रोफाइल पिक्चर है वो ऑलरेडी लगी हुई है, ठीक है। तो प्रोफाइल पिक्चर लगी हुई है, लेकिन वहाँ पे जो प्रोफाइल पिक्चर है वो विजिबल नहीं है। तो दूसरा डिफरेंस ये है। तीसरा डिफरेंस एक ये है कि यहाँ पे हम लोग दोबारा से एक मैसेज करते हैं, तो दोबारा जब हम लोग मैसेज करेंगे तो जो मैसेज है उस पर केवल सिंगल टिक लगेगा, यानी कि वो मैसेज जो है वो कभी डिलीवर नहीं होगा अगर उसने सामने वाले ने आपको ब्लॉक किया है तो। यहाँ पे देखिए कि ये जो नेट है वो ऑन है, लेकिन जो मैसेज है वो यहाँ पे नहीं आएगा क्योंकि कॉन्टैक्ट जो है वो blocked है। तीसरा जिससे कि हम लोग पता लगा सकते हैं कि हम लोग जब कॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देखिए कि माई आईडी कॉल कर रहा हूँ, तो यहाँ से जो कॉल जा रही है, लेकिन इस साइड आप आएंगे तो यहाँ पे कोई भी कॉल यहाँ पे नहीं आ रही है। तो ये एक डिफरेंस है चौथा, जिससे कि आप पता लगा सकते हैं कि किसी ने आपको ब्लॉक किया है या फिर नहीं। लेकिन हम लोग एक फाइनल तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ जिससे कि आप बहुत आसानी से पता लगा सकते हैं कि किसी ने आपको ब्लॉक किया या फिर नहीं। ये वाला तरीका काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक न्यू ग्रुप क्रिएट करना है। तो न्यू ग्रुप पे आपको टैप करना है और न्यू ग्रुप में आपको माई आइडिया जो है उसे ऐड कर लेना है, जिस किसी ने भी आपको लगता है जिसका चेक करना है कि उसने ब्लॉक किया है फिर नहीं। तो मैं अपने आइडिया वाले नंबर को चेक करना चाहता हूँ, तो इसको आ, मतलब पहले सेलेक्ट कर लूँगा, उसके बाद हम लोग यहाँ पे कुछ भी ग्रुप का नाम रखेंगे, जैसे कि लेट सपोज whatsapp रखते हैं, ठीक है। तो whatsapp रखते हैं। इसके बाद हम लोग जैसे ही ओके करेंगे तुरंत यहाँ पे देखिए एक एरर आया था कि कुडेंट ज्वाइन आइडिया, मतलब कि हम लोग जो आइडिया को है उसको हम लोग जो ऐड है वो नहीं कर पाए हैं। देख लीजिए यहाँ पे मैंने शुरू में ही ऐड किया था, ऐड पार्टिसिपेंट, फिर से मैं करके आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे एक ग्रुप में। तो माई आइडिया को मैंने जैसे ही ऐड किया, यहाँ पे ओके करूँगा तो यहाँ पे कुडेंट ऐड माई आइडिया, तो ये आया है एरर। अब अगर आपको किसी ने ब्लॉक किया है तो आप बाकी जो चारों तरीके हैं उससे तो आप पता कर ही सकते हैं, लेकिन ये वाला जो तरीका है इससे आप तुरंत पता लगा सकते हैं कि उसने आपको ब्लॉक किया है या फिर नहीं। अगर वो ग्रुप में ऐड हो जाता है तो उसने आपको ब्लॉक नहीं किया है, और अगर वो ग्रुप में ऐड नहीं होता, ऐसा कुछ एरर आपको दिखाई पड़ता है, तो आप समझ जाइए कि उस पर्सन ने जिसका आप चेक कर रहे हैं उसने आपको ब्लॉक कर दिया है। तो ये थी आज की एक छोटी सी नॉलेजफुल वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.